हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ SoojiKePapad बनाने का ऐसा तरीका जिसमें ना ही सूजी को उबालना पड़ेगा, ना ही पापड़ बेलने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही पापड़ के फटने के चांस रहेंगे। एकदम कम समय में ढेर सारे पापड़ एक साथ बनाए जा सकते हैं, वो भी बिना ज़्यादा तामझाम के। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पापड़ बनाने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। पापड़ बनाने के लिए हमें चाहिए होगी सूजी। तो इस मेजरिंग कप को मापकर एक कप मैं सूजी ले रही हूँ। मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर सकते हैं। सूजी बारीक या मोटी कोई भी ले सकते हैं, क्योंकि हमें इसे पीस कर ही लेना है ताकि पापड़ का टेक्सचर बढ़िया आए। तो इस तरह से मैंने सूजी को एकदम फाइन पीस करके तैयार कर लिया है। अब SoojiKePapad हैं वो फटे नहीं, साथ ही इनका जो टेक्सचर है वो और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो, इसके लिए मैं इसमें एक चौथाई कप कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कॉर्नफ्लावर की जगह अरारोट का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इससे पापड़ है ना वो बिल्कुल भी फटते नहीं हैं और जब हम फ्राई करते हैं पापड़ को तो वो ज़्यादा मात्रा में ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। एक कप पानी डालकर मैंने इनका बैटर बनाकर तैयार कर लिया है, लेकिन अभी एक कप पानी डालने से जो बैटर है वो काफ़ी गाढ़ा है। हमें थोड़ा पानी इसमें और डालना होगा, तो आधा कप पानी मैं और इस्तेमाल कर रही हूँ। तो पानी का भी एकदम पूरा ध्यान रखना है, यानी बैटर ज़्यादा पतला या ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं चाहिए। तो अभी तक मैंने इसमें डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब इस बैटर को हम एक मिक्सिंग बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। मिक्सी के अंदर ही हमने बैटर बना लिया है, तो ना ही इसमें कोई लम्स है, ना ही इसे हमें ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत पड़ेगी। अब मिक्सी में जो बैटर बच गया है उसमें थोड़ा सा पानी मैं और डाल लेती हूँ, लगभग दो चम्मच, और इसे भी ऐड कर लेती हूँ। तो बैटर बिल्कुल भी हम वेस्ट नहीं करेंगे। अब इसमें फ्लेवर के लिए हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर मैं डाल रही हूँ। साथ ही पापड़ के फ्लेवर को और भी बढ़ाने के लिए मैं इसमें कुछ सूखी हुई पुदीना पत्ती भी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने फ्लेवर के अकॉर्डिंग इसमें चीज़ें डाल सकते हैं। अब इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे। ध्यान रखना है पापड़ में ज़्यादा नमक नहीं ऐड करें। बस बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो देखा ना फ्रेंड्स, कितने कम समय में हमने बढ़िया बैटर बना करके तैयार कर लिया है और एक कप सूजी से ढेर सारे पापड़ बन करके तैयार हो जाते हैं। तो ये हमने बैटर बना लिया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि इस तरह की होनी चाहिए। बैटर ज़्यादा पतला भी नहीं है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। इस तरह कलछे पर देखेंगे तो एक लेयर आ गई है। साथ ही इस तरह उंगली से इस पर हम निशान लगाएँगे तो बैटर आपस में मिक्स भी नहीं हो रहा है। तो बस इसी तरह का बैटर हमें बना करके तैयार करना है। तो चलिए बैटर हमने बना लिया है। अब हम लेंगे एक डब्बा। अब डब्बा इसलिए मैं ले रही हूँ क्योंकि इसकी जो लेंथ होती है ना वो काफ़ी लंबी होती है। इस वजह से जो कपड़ा हम इस पर बांधेंगे वो गैस के फ्लेम के टच नहीं होगा और जलेगा नहीं, इसलिए मैंने डब्बे का इस्तेमाल किया है। आपके पास यदि कोई इस तरह का लंबा पतीला हो ना तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
और अब इस कपड़े को एक इलास्टिक की हेल्प से अच्छे से सिक्योर कर देंगे ताकि कपड़ा इधर उधर हिले डुले नहीं। अभी तक मैंने इसमें पानी नहीं भरा है क्योंकि इलास्टिक डालते समय हो सकता है डब्बा हिले और पानी उछल कर बाहर आए। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डालेंगे, लेकिन क्योंकि कपड़ा टाइट है तो जैसे ही आप इसके अंदर पानी भरेंगे तो पानी उछलने लगेगा। तो इसके लिए क्या करें कि उंगली की सहायता से सेंटर के अंदर थोड़ा सा ऐसे प्रेस करें उंगली को, तो बीच में गैप बन जाएगा और फिर इसमें पानी भर दें तो बहुत ही ईजिली हम इसमें पानी भर सकते हैं। तो यदि जब आप पापड़ बना रहे हों और पानी कम पड़ जाए यानी स्टीम कम बन रही हो तो उस कंडीशन में भी आप कोई भी चम्मच ले लें, उसे थोड़ा सा प्रेस कर दें और फिर पानी ऊपर से भर लें। अब इस डब्बे को हम गैस पर चढ़ा देंगे और पानी को इसमें उबलने देते हैं। अब जैसे ही पानी इसके अंदर उबलेगा, पानी की स्टीम की वजह से कपड़ा भी गीला हो जाएगा। तो बस इसी गीले कपड़े पर हम ये पापड़ बना लेंगे। तो बहुत ही थोड़ा सा बैटर डालकर हल्का सा घुमा दें। यदि आपको बड़े पापड़ बनाने हैं तो फिर आप इसे बड़ा भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ सेकंड के लिए इसे कवर कर दिया है। तो ये देखिए 10 से 20 सेकंड में ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो जाता है। फिर किसी भी इस तरह की फ्लैट चम्मच से आप इसे निकाल सकते हैं। तो बस इसके किनारों को थोड़ा सा छुटा लें, आराम से कपड़े पर हम इसे प्रेस करते हैं, कोई टेंशन ही नहीं है। ये देखिए बहुत ही आसानी से जो पापड़ है वो निकल आता है। तो इस तरह से ये जो पापड़ हैं उन्हें या तो आप ग्रीस की भी किसी थाली में रखते जाएं या फिर डायरेक्ट इन्हें कपड़े पर सुखाते जाएं। तो बस इसी तरीके से मैं सारे पापड़ बना करके तैयार कर लूँगी। और पापड़ आप देख सकते हैं काफ़ी पतले बनाकर हमने तैयार किए हैं। इन पापड़ को मैं काले कपड़े के ऊपर फैला रही हूँ क्योंकि काले कपड़े पर पापड़ होते हैं ना वो जल्दी से सूख जाते हैं। आप इन्हें एक से दो दिन की तेज़ धूप दिखा दें, बहुत ही जल्दी से ये ड्राई हो जाते हैं। लेकिन यदि आपके पास धूप नहीं आती है तो फिर आप इन्हें पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं। बस पंखे के नीचे ये समय थोड़ा ज़्यादा लेंगे सूखने के अंदर। तो इसी तरीके से सारे पापड़ हम बना करके तैयार कर लेंगे। और बस ध्यान रखें कि पापड़ ज़्यादा मोटे ना बनाएं, एकदम पतले ही बना करके तैयार करें। अब फ्रेंड्स, बहुत बार होता है कि हम पापड़ कपड़े पर सुखा तो लेते हैं बनाते बनाते, लेकिन इन्हें ले जाए कैसे जाए, क्योंकि यदि हम ज़्यादा मात्रा में पापड़ बना रहे हैं तो फिर इन्हें छत पर इस तरह कपड़े पर ले जाना भी मुश्किल होता है। तो फिर इसके लिए क्या करें कि ये जो पापड़ है ना, आप ऐसे ही एक दूसरे के ऊपर रखते जाएँ एक साथ ही। देखिए मैंने इस तरह से एक बंडल सा बना लिया है पापड़ का, क्योंकि मैं भी डायरेक्ट है वो छत पर नहीं सुखा पाती हूँ इन पापड़ को। तो मैं क्या करती हूँ, किचन में इस तरह से पापड़ बना लेती हूँ और एक दूसरे के ऊपर इन पापड़ को ऐसे रखती जाती हूँ। आप चाहें तो फैला कर भी रख सकते हैं थोड़ा। तो देखिए बहुत ही आसानी से जो पापड़ होते हैं ना वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, बिल्कुल भी ये आपस में चिपकते नहीं हैं और जब आप इन्हें निकालेंगे तो ये टूटेंगे भी नहीं। तो ये हुआ है जो हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है ना उसकी वजह से, तो इस वजह से पापड़ फटते भी नहीं हैं और इस तरह से एक दूसरे के ऊपर हम पापड़ रख सकते हैं और फिर धूप में जाकर छत पर सुखा सकते हैं कपड़े के ऊपर। तो बस सारे पापड़ हैं वो इस कपड़े पर मैं इस तरीके से फैला दूंगी और इन्हें एक से दो दिन की धूप दिखा दूंगी।
इस तरह से बनाए गए पापड़ सूखते भी जल्दी हैं और ये कपड़े के बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, पापड़ सूख कर के तैयार हैं। तो चलिए अब इन्हें हम इकट्ठा कर लेते हैं। पापड़ बहुत ही अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। तो इस तरह से बनाए गए पापड़ बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में और देखिए कितने पतले पापड़ बना करके हमने तैयार कर लिए हैं और बहुत ही अच्छे गोल गोल सुंदर पापड़ बन करके तैयार होते हैं और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से ये सारे पापड़ हैं वो आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब आप इन्हें खाना चाहें तब इन्हें फ्राई कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको इनको फ्राई करके भी दिखाती हूँ। पापड़ तलने के लिए तेल हमेशा अच्छा गर्म लें। जैसे ही पापड़ डालें उसे थोड़ा सा प्रेस कर दें, क्योंकि जब पापड़ सूखता है ना तो वो इस तरह आड़ा तिरछा हो जाता है। तो प्रेस कर देंगे ना हल्का सा तो ये थोड़ा सीधा हो जाएगा। तो बस इस तरह से जो हम पापड़ बना करके तैयार करेंगे उन्हें मैं एब्जॉर्बेंट पेपर में न निकालने के बजाय नॉर्मल बर्तन में ही निकाल रही हूँ। फिर भी मैं आपको दिखाऊँगी कि पापड़ हैं वो बिल्कुल भी ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक पापड़ हम तोड़ लेते हैं। ये बढ़िया क्रिस्पी तो है ही, लेकिन आप हाथ पर देखिए बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगा है। तो इस तरह से यदि कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो बहुत ही अच्छे क्रिस्पी पापड़ घर पर बनाकर हम तैयार कर सकते हैं और इन्हें लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। इन फ्राई किए हुए पापड़ को भी आप एयर टाइट कंटेनर में पाँच छः दिन के लिए इजीली स्टोर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप ये पापड़ की रेसिपी ट्राई करें प्लीज़ अपनी फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं फिर से मिलूँगी आपको एक ऐसे ही और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।